Two functions are defined as under. तो हमें गिवन इक्वेशन में f of x is equal to x plus one if x is less than one, two x plus one if x is between 1 to 2, gx is equal to x square if x is between 1 to 2 and x plus 2 if x is between 2 to 3। तो अगर हम देखेंगे सबसे पहले हमारे हम दोनों फंक्शंस को लिख लेते हैं एक बार, है ना। तो f of x is equal to x plus one if x is less than और इक्वल टू 1 और देगा two x plus one if x is between 1 to 2। Okay, now ये F x है, g x के लिए क्या गिवन है हमें, ये F x पूरा हो गया, ठीक है। अब g x के लिए हमें गिवन है g x is equal to x square if x is between क्या है 1 टू 2, ठीक है। तो x की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे x is between 1 to 2। Simply इसकी वैल्यू है x plus 2 if x is between 2 to 3, 2 के इक्वल हो सकता है और 3 के भी इक्वल हो सकता है। नाउ अब सबसे पहले हम fog डिफाइन करते हैं, ठीक है, fog, क्योंकि हमें fog और gof दोनों डिफाइन करना है। तो अगर हम देखेंगे तो fog की कंडीशन क्या होता है, fog क्या होता है indirectly f of g of x, है ना। तो अगर हम देखेंगे F ऑफ एक्स में यहाँ पे क्या होना चाहिए, तो इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं, ये हो जाएगा it is equal to g x plus one if g x is less than or equal to 1 and it is equal to 2 times of g of x plus 1 if g of x is between 1 to 2, ठीक है। हमने एकदम बेसिक डेफिनेशन वाइज लिखा है, है ना। क्या होगा, क्योंकि x की जगह g x आ गया तो हर जगह g x आ गया। अब हम देखेंगे g x की वैल्यू लेस देन 1 कहाँ कहाँ पर है। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे 1 से लेकर के 2 के बीच में, ठीक है, 1 से लेकर के 2 के बीच में इसकी वैल्यू क्या होगी, हमेशा इक्वल टू 1 पर, सी इक्वल टू 1 पे तो क्या बोलते हैं ये वैल्यू 1 है, लेकिन 1 से छोटी के लिए तो डिफाइन ही नहीं है फंक्शन, है ना, हमारा जो फंक्शन है। अगर ये हम 1 की जगह हम माइनस वन हो तो शायद ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है। तो अगर हम माइनस वन पे देखेंगे तो जो हमारा जी एक्स है माइनस वन से 2 में, तो माइनस वन पे इसकी वैल्यू 1 है, देन 0 आती है, देन 4 पे जा रही है, 2 पे 4 चली जाएगी, ठीक है। तो हमें गिवन है जी एक्स की वैल्यू होनी चाहिए लेस देन और इक्वल टू 1, तो एक्स की वैल्यू जब माइनस वन से 1 होगी तब क्या होगा, जी एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस वन के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो उस केस में हम यहाँ पुट कर देते हैं, तो अब हमारा क्या हो जाएगा, ये यहाँ वैल्यू हो जाएगी x square minus one, sorry वो माइनस वन तो वहाँ रेंज में है, सॉरी ये मिस्टेक हो गई यहाँ पे। तो क्या हो जाएगा, जी एक्स का जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर, तो आएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन, है ना। और रेंज क्या हो जाएगी अब इसकी जी एक्स की? इस केस में यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा x की वैल्यू हो जाएगी x is what x is ये जाएगा माइनस वन से बड़ा और लेस देन और equal to what less than और इक्वल टू वन ठीक है, इस केस के लिए ये हमारा इस तरीके से डिफाइन हो जाएगा। सिमिलरली अब जब हमारा जी ऑफ़ एक्स क्या हो जाएगा वन और टू के बीच में होगा, ठीक है, वन और टू के बीच में तो किस पॉइंट पे होगा? सी वन और टू के बीच में इसकी वैल्यू कब होगी? सी वन पे तो इसकी वैल्यू है इनडायरेक्टली क्या हो जाएगा? वन पर इसकी वैल्यू हो जाएगी वन के इक्वल लेकिन वन से रूट टू तक के लिए क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन और टू से बड़ी इसकी वैल्यू कब होगी? नीचे वाले के लिए तो हर जगह इसकी वैल्यू फोर से भी ज़्यादा हो जाएगी। तो सिंपली fog में क्या जाएगा? नीचे भी आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन है ना? तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन नीचे भी, और वैल्यू कहाँ से कहाँ तक हो जाएगी? When x is greater than one and less than what और इक्वल टू रूट टू तो इनडायरेक्टली मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ, जो हमारा fog है वो क्या आ गया? Fog is equal to या फिर f of g of x is equal to x square plus one और वैल्यू आ जाएगी क्या? वन सॉरी माइनस वन से लेकर के एक्स की वैल्यू कहाँ तक हो सकती है? It can be equal to root two तो ये हो गया हमारा f of g of x ये हमने f of g of x define कर दिया। अब हम डिफाइन करेंगे किसको? gof को। gof को डिफाइन करना थोड़ा सा यहाँ पे क्या है आ, हमारा ट्रिकी टास्क है। Let's see कैसे करेंगे। तो g of f of x करना है अब हमें ठीक है? G of f of x okay तो जी ऑफ़ एक्स हमारा डिफाइन कैसे सबसे पहले एक क्वेश्चन है हमें ये देखना होगा। जी ऑफ़ एक्स कैसे डिफाइन है? तो जी ऑफ़ एक्स हमारा डिफाइन है x square minus one if x is between minus one to two तो यहाँ पे क्या जाएगा? ये हो जाएगा हमारा g of f of x ये हो जाएगा एफ़ ऑफ़ एक्स का होल स्क्वायर ये हो जाएगा एफ़ ऑफ़ एक्स का whole square if f of x is between minus one to two तो यहाँ पे हम लिख भी देते हैं कि एफ़ ऑफ़ एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ हो जानी चाहिए? Between minus one to two okay similarly इसकी वैल्यू हो सकती है f of x plus two if f of x is between two to three now अब let see f of x की रेंज माइनस वन से टू के बीच में कब होती है? तो एफ़ ऑफ़ एक्स की रेंज हम देख सकते हैं x लेस देन वन के लिए, है ना? तो माइनस वन कब होगी x प्लस वन की value when x is minus two और वन एफ़ ऑफ़ एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होनी चाहिए? माइनस वन से टू के बीच में। और टू इसकी वैल्यू कब होती है?
X is equal to one पे तो इट मीन्स माइनस टू से लेकर के वन तक के लिए इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? X प्लस वन के इक्वल होगी। किससे? माइनस टू से वन के लिए। X में अगर देखेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा हमारी इक्वेशन, ये हो जाएगा x प्लस वन का whole square if x is between what? X is between minus two to one. Okay, ये हमारा हो गया। अब टू से थ्री F एक्स की वैल्यू कब होगी? लेट सी. तो अगर हम देखेंगे टू से थ्री F एक्स की वैल्यू, तो x is equal to यहाँ पे अगर हम देखेंगे वन पे इसकी वैल्यू टू है और उसके बाद हर पॉइंट पे इसकी वैल्यू क्या होगी? सी जैसे ही वन तक तो ये है, उसके बाद सीधे इसकी वैल्यू वन पे क्या जाती है? अगर हम देखेंगे तो ये थ्री प्लस जा रही है, है ना, थ्री प्लस, तो इट मीन्स इसकी वैल्यू टू टू थ्री तो कभी होती ही नहीं है। तो टू टू थ्री वाला इसका केस हम लेंगे ही नहीं। तो ओनली क्या आ जाएगा हमारे पास में? ओनली आ जाएगा कि f of g of x क्या आ जाएगा, हमने इस साइड में जो लिखा है वो वैल्यू रहेगी x प्लस वन का whole square if x is between minus two to one, और कोई इसका पॉसिबल सॉल्यूशन नहीं होगा। सो आंसर क्या आ जाएगा इसका? एफ ऑफ हमारा क्या गया, सॉरी यहाँ पे हमने क्या लिखा निकाला है, यहाँ पे हमने g of f of x निकाला है which is equal to x plus one का whole square if x is between minus two to one. So this is the answer for this question.